Hello friends, welcome to my YouTube channel Devender math classes. देखिए question number 11 देखते हैं exercise 10.2 Circles का। क्या कहता है, प्रूव that. हमें क्या प्रूव करना है भाई, the parallelogram circumscribing a circle is a rhombus. एक पैरेललोग्राम है, देखो क्या है, पैरेललोग्राम सर्कमस्क्राइबिंग ए सर्कल। एक सर्कल बना ले भाई, एक सर्कल है, वो क्या है, सर्कमस्क्राइब है पैरेललोग्राम से। ये एक पैरेललोग्राम बना ले भाई, ठीक है। ये पैरेललोग्राम है, इसको आ, मैं ओ नाम ले लेता हूं सेंटर को, और ये पैरेललोग्राम है ए बी सी डी नाम रख लेते हैं इसका, कुछ भी नाम रख लेंगे, ठीक है, ऑर्डर में लेंगे बट इसको ए बी सी डी को। अब ये जो पैरेललोग्राम है वो क्या है, एक रोम्बस है। ये पैरेललोग्राम क्या है भाई, एक रोम्बस है। इस बात को अपने को प्रूव करना है। देखो गिवन क्या है अपने पास, अगर बात करें हम, गिवन क्या है कि अपने पास गिवन है कि ए बी सी डी क्या है अपने पास, एक भाई ए बी सी डी नाम दिया है ना हमने इसको, तो ए बी सी डी क्या है, एक पैरेललोग्राम है। A B C D is a parallelogram. अब पैरेललोग्राम है तो भाई देखो, देखो क्या गिवन है, आप मैं इसको और थोड़ा एक्सप्लेन कर दूं दोबारा से कि एक सर्कल है भाई, ठीक है। अब और वो सर्कल जो है वो किससे घिरा हुआ है, एक सर्कल है वो किससे घिरा हुआ है, पैरेललोग्राम से घिरा हुआ है भाई। किससे घिरा हुआ है, एक सर्कल पैरेललोग्राम से घिरा हुआ है। अब ये कहता है कि ये जो पैरेललोग्राम है वो एक रोम्बस है, इस बात को प्रूव करें आप। तो सरल भाषा में हम देखेंगे इसको कैसे, जो पैरेललोग्राम से घिरा है ये सर्कल, इस पैरेललोग्राम को रोम्बस कैसे प्रूव करेंगे। देखो भाई ये पैरेललोग्राम है तो पैरेललोग्राम है तो पैरेललोग्राम में क्या होता है, आमने सामने की साइड्स इक्वल होती हैं। इसका मतलब मैं लिख लूं that is A B, A B equal है किसके भाई, सी डी के। भाई पैरेललोग्राम है तो पैरेलल भी होती हैं और आमने सामने की साइड इक्वल भी होती हैं, तो ए बी इक्वल है सी डी के, और यहां से लिख लूं कि ए डी इक्वल है बी सी के। ये रिजल्ट काम में लेंगे हम, और हमें क्या प्रूव करना है भाई, हमें प्रूव करना है कि ये जो ए बी सी डी है, ए बी सी डी है इज ए रोम्बस, ये रोम्बस है, ये बात हमने प्रूव करनी है। अब रोम्बस है, रोम्बस क्या होती है, जिसकी सभी साइड्स इक्वल हो, है ना, सभी साइड्स इक्वल हो। बट रोम्बस में सभी साइड्स जरूर इक्वल होती हैं, लेकिन ये कॉर्नर के जो एंगल हैं वो 90 डिग्री नहीं होते भाई। अगर कॉर्नर के एंगल अगर इक्वल ही हो जाते तो, तो वो एक स्क्वायर बन जाता। क्या बन जाता वो, एक स्क्वायर। भाई स्क्वायर में भी तो यही होता है, सभी साइड्स इक्वल होती हैं। तो यही डिफरेंस है इनमें मेनली कि स्क्वायर में और रोम्बस में, है ना, कि इसका जो कॉर्नर यहाँ स्क्वायर में क्या रहते हैं 90 डिग्री, लेकिन रोम्बस में नहीं होते। यहाँ बात साइड की करेंगे, देखें तो हमें क्या लाना है, ये रोम्बस है, इट मीन्स अपने को क्या लाना है कि ए बी इक्वल है बी सी के, इक्वल है सी डी के, इक्वल है ए डी के, ये हमने प्रूव करना है। ठीक है भाई, आप A B C D rhombus है, इट मीन्स ये अपने को लाना है। अब हम इसका प्रूफ देखेंगे, हम सॉल्यूशन देख रहे हैं। अब इसका देखो जो अपने को लाना है यहाँ पे A B equal to B C, भाई ए बी और बी सी को इनको इक्वल अपने को लाना है, तो इन सबको अपने को इक्वल लाना है, है ना। यहाँ पे बात करें तो अगर ए एक्सटर्नल पॉइंट है, देखो ए एक्सटर्नल यहाँ क्या है, ए एक्सटर्नल पॉइंट है, और इस सर्कल पे अगर मैं बात करूं ये जो टच हो रहे हैं इसको भी नाम ले लेते हैं, इसको ले ले पी क्यू आर और एस। देखो भाई जब सर्कमस्क्राइब करेगा ना तो ये टच जरूर रहेगा यहाँ इन पे, ये बात ध्यान दें, टच जरूर रहेगा चार जगह पे ये सर्कल, है ना। तो यहाँ अगर बात करूं तो ए एक्सटर्नल पॉइंट है और ये जो एपी आप देख रहे हैं, आप ये कह सकते हैं कि ये जो एपी है या एबी है ये क्या है, इस सर्कल पे टेंजेंट का काम कर रहा है। पी क्या है यहाँ पे, पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है, और यहाँ पे एस पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है, इसका आर पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट है और इसका क्यू है। ठीक है भाई, इस एक्सटर्नल पॉइंट से एपी और एएस क्या है, दो टेंजेंट ड्रॉ आप कह सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे अगर एपी और एएस टेंजेंट हैं तो इनकी जो लेंथ है वो क्या होगी, इक्वल होगी। AP is equal to AS हमने पढ़ा है थ्योरम 10.2 में, आपने अगर वो नहीं देखी है तो आप वो देख लीजिए, इंपॉर्टेंट भी थ्योरम भी है वो। तो ये दोनों इक्वल हैं, तो इनका रीजन भी हम लिखेंगे। देखो अब हम बात करते हैं ए बी इक्वल है बी सी के, है ना, ए बी और बी सी इक्वल है। पहले इसको अगर मैं बात करूं, ए पी मैंने लिखा है AP is equal to A S, तो मैं ए पी के साथ में बी पी को लिख लेता हूं भाई। किसको लिख लें, बी पी को। <clears throat> बी पी को इसी साइड में लिख लें। क्यों लिख लेंगे, क्योंकि जब हम ऐड करेंगे तो लेफ्ट लेफ्ट को ऐड करेंगे, राइट राइट को ऐड करेंगे, तो एपी के साथ में अगर बीपी रहेगा तो ये एबी बन जाएगा, है ना। जब ऐड करेंगे एपी और बीपी क्या बन जाएगा, एबी। तो मैंने बीपी को इधर ही लिख लिया है, बीपी लिख दिया, पीबीए की बात है, इज इक्वल टू है बी क्यू के। ठीक है भाई, और ये तो इनकी बात हो गई, है ना। अब इनकी बात और कर लेते हैं, हम लिख दें डी एस इक्वल है किसके भाई, डी आर के। इसमें एक्सटर्नल पॉइंट कौन काम कर रहा है, डी। डी आर और डी एस क्या है, टेंजेंट।
और यहाँ पे सी आर, अब देखो डी एस के साथ में हम सी आर नहीं लिखेंगे भाई, डी एस के साथ में डी एस अगर आपने लिखा है तो डी एस के साथ में ए एस, ए एस देखिए हमने पहले लिख लिया है, है ना, ए एस क्या लिख लिया पहले, आप तो पहले लिख चुके हैं, तो इसको जो है हमने <clears throat> डी आर जो हमने लिखा है ना, D S is equal to D R, तो आप इसको बेटर है क्या लिखे भाई, ए एस आपने लिखा है तो ए एस में, ए एस के साथ में देखो ए एस के साथ में अब डी एस जुड़ेगा, तो ए एस के साथ में डी एस जुड़ेगा तभी तो ए डी बनता ना, तो हमने ये यहाँ पे इसको चेंज करके लिखना है। इस बात को ध्यान दें कि इसको D S is equal to D R ना लिख के D R is equal to D S लिखेंगे। देखो क्या फायदा होगा इससे, अगर मैं बात करूं तो डी आर, ये डी आर, डी आर और देखो इधर देखें डी एस और ए एस, डी एस और ए एस एक ही साइड में हो गए ना, तो जब ये जुड़ेंगे तो राइट राइट में रहेगा ये, और राइट राइट में जब दोनों जुड़ जाएंगे तो क्या आ जाएगा, ए डी बन जाएगा। तो सिमिलरली अब इसको एक और बचा है अपना, क्या बचा है भाई, डी आर हमने लिखा है ना, डी आर, तो डी आर लिखा है तो अब सी आर लिखें इसके साथ में, क्या लिखेंगे, सी आर। क्यों, क्योंकि ताकि इनको जुड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, ये सी डी बन जाएगा ये, है ना, is equal to C Q. बस यही बात इसमें आपको ध्यान में रखनी है। अब हम यहां पे लिखेंगे ये क्यों है सभी इक्वल, ये length of, length of tangent, tangent from, from an external point, external point are equal, वो क्या होती है भाई, इक्वल होती है, है ना, length of tangent from external point are equal. अब यहां से बात करें तो इनको इक्वेशन नाम दे दें वन टू थ्री और फोर दे दिया भाई। इन सबको अब क्या कर दें, ऐड कर दें। देखो first plus second plus third plus four. अब यहां बात करें तो अगर हमने इसको सही लिखा है, देखिए यही बात इसमें ध्यान रखने की है कि इनको आपको सही लिखना है, कौन सा किस साइड आना है, इस बात का ध्यान रखना है। AP, AP plus BP plus D R plus C R is equal to क्या है भाई, A S plus B Q plus D S plus C Q. मैंने लेफ्ट लेफ्ट को जोड़ लिया है और राइट को राइट वालों को जोड़ लिया है। अब यहां बात करें तो एपी प्लस बीपी क्या है भाई, देखो एपी और बीपी मिलके एबी बन रहा है ना, तो ये इन दोनों की जगह क्या लिख सकते हैं हम, एबी।
प्लस डी आर और सी आर मिलके क्या बन रहा है भाई, डी आर और सी आर मिलके डी सी या सी डी बन रहा है कि नहीं, सी डी बन रहा है, लिख देंगे इन दोनों की जगह C D is equal to. अब यहां देखें A S plus A S plus B Q, A S और बी क्यू से कुछ फायदा हो रहा है, नहीं हो रहा ना, तो हमें ए एस के साथ कौन सा इसका फायदा बनेगा जिससे उसको साथ में लिख लेंगे। देखो क्या है, ए एस और डी एस को देखें तो ए एस और डी एस बन रहा है बिल्कुल, तो इन दोनों पेयर्स को साथ में लिख लेंगे भाई, ए एस को तो A S plus D S, इन दोनों को साथ में लिख लिया। अगले स्टेप में इनको एक साथ में B Q plus C Q को साथ में लिख लिया, ठीक है। इधर तो आपका बन गया A B plus C D, लेकिन इधर नहीं बना है अभी, अब बन जाएगा। देखें ए एस और डी एस को मैंने साथ साथ में लिख लिया। अब अगले स्टेप में अगर बात करें, देखो मैं इसके बाद में इधर लिख रहा हूं ए बी प्लस सी डी जो है, A B plus C D is equal to, ये लेफ्ट का लिख लिया मैंने। अब A S plus D S की बात करें, A S plus D S क्या बन गया, ए डी बन गया, तो इसको लिखेंगे A D plus B Q और सी क्यू, बी क्यू और सी क्यू, ये क्या बन गया, बी सी बन गया भाई, क्या बन गया ये बी सी, तो ये इसके इक्वल आ गया। लेकिन ये हमने ये इसके इक्वल थोड़ी लाना था। देखिए ऐसा क्वेश्चन आप पहले भी देख चुके हैं, शायद क्वेश्चन नंबर 8 होगा, आपने देखा होगा, जहां तक मुझे याद आ रहा है क्वेश्चन नंबर 8 में ऐसा आया है, आ, आया होगा कि एक्सटर्नल पॉइंट से ऐसा अपने को कुछ प्रूव करना था। अब यहाँ पे अगर देखें तो ये नहीं लाना था अपने को, हमें लाना है, लाना क्या है अपने को, लाना है कि ये सभी इक्वल हैं। क्या लाना था कि ये सभी इक्वल हैं, ये लाना था। तो ये सभी इक्वल हैं, ये लाने के लिए देखो जब ये ऑलरेडी पैरेललोग्राम तो था, या आमने सामने की इक्वल तो थी, अगर हम ए बी और बी सी को इक्वल कर दें, भाई भाई ये साइड अगर इसके इक्वल कर दें तो, तो ये सारी इक्वल हो जाएंगी। तो यहां पे देखें A B plus C D जो है, अब अगर बात करें A B plus C D तो ए बी इक्वल है किसके, सी डी के, ये गिवन में था ना, पैरेललोग्राम है, तो अब यहां पे रख देंगे A B, A B plus C D की जगह भी क्या लिख सकते हैं भाई, सी डी की जगह भी आप ए बी लिख सकते हो, क्योंकि ये गिवन है ना आपके पास, ठीक है। अब ए बी को आप क्या, A D plus B C है, ए डी, ए डी कहाँ है, ये रहा, तो आप ए बी को अगर बी सी के इक्वल प्रूव करना चाह रहे हैं तो भी हो जाएगा प्रूव। यहाँ पे अगर देखें तो ए डी को क्या लिख दें आप, ए डी को लिख दें B C, B C plus B C, ठीक है भाई। तो यहां से क्या हो गया, ट्वाइस ऑफ ए बी किसके इक्वल आ गया, ट्वाइस ऑफ बी सी के आ गया, तो 2 से 2 कट गया, A B is equal to क्या आ गया, बी सी आ गया। A B is equal to क्या आ गया, ये साइड अब इसके इक्वल आ गई, ये साइड इसके इक्वल आ गई। इट मीन्स क्या हुआ, फाइनली क्या हुआ भाई, ये इसके इक्वल तो थी, और ये इसके इक्वल थी, तो ये इसके इक्वल आ गई, तो सारी इक्वल हो गई कि नहीं, सभी इक्वल हो गई। तो यहां से फाइनली आप क्या लिख सकते हैं कि ए बी इक्वल आ गया, देयरफॉर ए बी इक्वल है बी सी के इक्वल है। अब ए बी किसके इक्वल है भाई, पहले ही थी ये तो सी डी के इक्वल था ना, तो ये इक्वल है सी डी के, और सी डी ये, ये साइड ए डी किसके इक्वल है, बी सी के, सामने सामने के तो बराबर हैं ही ए डी के। ठीक है भाई, तो ये था आपने प्रूव करना था, ये प्रूव होता है। ओके स्टूडेंट, ये था आपका question number 11। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप सब्सक्राइब करें और शेयर करें।